हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग सब बढ़िया एंजॉय कर रहे होंगे और आने वाले एग्ज़ाम्स की तैयारी कर रहे होंगे। मैं अपने चैनल Anatomy Diaries में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। मैं Dr. Sushil Kumar Shrivastava आज साप्ताहिक वीडियो श्रृंखला में आज आपके सामने लेकर आया हूं RBC, जिसे हम लोग रेड ब्लड कॉर्पस्कल्स या RED BLOOD CELLS या ERYTHROCYTES कहते हैं। इस पर आज की मेरी क्लास है। आइए ज़्यादा टाइम नहीं लेते और चलते हैं मैं अपनी क्लास में स्क्रीन की तरफ। Welcome to Anatomy Diaries. ERYTHROCYTES और RED BLOOD CELLS. इस क्लास में मैं कवर करूंगा introduction, normal value, morphology, properties, life span, functions. Introduction. Red blood cells or RBCs are the non-nucleated formed elements in the blood. Red blood cells are also known as ERYTHROCYTES. Erythros means red. Red color of the red blood cell is due to the presence of the coloring pigment called hemoglobin. RBCs play a vital role in transport of respiratory gases. RBCs are larger in number compared to the other two blood cells, namely white blood cells and platelets. इसे आप हिंदी में समझिए। जो हमारे ब्लड में पाई जाने वाली लाल रक्त कोशिकाएँ होती हैं, इन्हें हम RBCs भी कहते हैं। ये केंद्रक विहीन होती हैं और ये रक्त का फॉर्म्ड एलिमेंट्स कहलाती हैं। इन्हें हम ERYTHROCYTES भी कहते हैं। एरिथ्रोस का अर्थ होता है लाल रंग। इनका जो लाल रंग प्रेजेंट होता है इनमें, इनके अंदर पाए जाने वाले एक पिगमेंट के कारण, जिसको हम हीमोग्लोबिन कहते हैं, जो कि आयरन का बना होता है और प्रोटीन का बना होता है। RBCs इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं, खास करके हमारे शरीर में जो श्वसन से संबंधित गैसेस गैसेस होती हैं, जिनमें ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड, इनका ये परिवहन करती हैं। RBCs बड़े आकार की होती हैं और इनका जो नंबर होता है, टोटल नंबर, वो सबसे ज़्यादा पाया जाता है डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स की अपेक्षा। Normal value, RBC count ranges between 4 and 5.5 million per cubic millimeter of blood. In adult males, it is 5 million per cubic millimeter and in adult females, it is 4.5 million per cubic millimeter. इसकी जो सामान्य रेंज होती है हमारे ब्लड में, एडल्ट में खास करके 4 से 5.5 मिलियन प्रति क्यूबिक मिलीमीटर ऑफ ब्लड में पाई जाती है। यदि हम मेल एडल्ट की बात करें तो लगभग 5 मिलियन पर क्यूबिक मिलीमीटर और फीमेल की बात करें तो थोड़ा सा कम 4.5 मिलियन पर क्यूबिक मिलीमीटर होता है।
मॉर्फोलॉजी मीन्स आकार की यानी शेप, साइज वगैरह इसमें आएंगे। RBCs are disc shaped and biconcave, dumbbell shaped. Central portion is thinner and periphery is thicker. The biconcave contour of RBC has some mechanical and functional advantages. RBC का जो आकार होता है वो डिस्क शेप्ड होता है, बायकॉनकेव होता है, डम्बल शेप्ड जैसे दिखाई देता है क्योंकि ये बीच में दबी हुई होती है यानी पतली रहती हैं, जबकि किनारे पर मोटी होती हैं। इनका यह शेप इसलिए ज़रूरी है, इसमें इनको जब ये फ्लो करती हैं ब्लड वेसल्स के अंदर तो माइन्यूट ब्लड वेसल्स में से भी ये निकल जाती हैं, इसलिए इनको फंक्शनल एडवांटेज मिलता है। नॉर्मल साइज, डायमीटर 7.2 माइक्रोन, इनका जो व्यास होता है 7.2 माइक्रोन का होता है। थिकनेस यानी मोटाई, at the periphery it is thicker with 2.2 micron and at the center it is thinner with 1 micron. This difference in thickness is because of the biconcave shape. इनकी जो मोटाई होती है वो केंद्र में कम होती है लगभग 1 माइक्रोन और पेरीफेरी यानी पर्दे की तरफ ज़्यादा होती है 2.2 माइक्रोन की। यह अंतर इसलिए आता है क्योंकि इनका जो शेप होता है वो बाइकॉनकेव शेप होता है। सरफेस एरिया 120 स्क्वायर माइक्रोमीटर होता है। वॉल्यूम 85 टू 90 क्यूबिक माइक्रोमीटर होता है। स्ट्रक्चर या संरचना, red blood cells are non nucleated. Only mammal which has nucleated RBC is camel. Because of the absence of nucleus in human RBC, the DNA is also absent. Other organelles such as mitochondria and Golgi apparatus also are absent in RBC. Because of absence of mitochondria, the energy is produced from glycolytic processes. RBC का जो स्ट्रक्चर है वो नॉन न्यूक्लिएटेड होता है, केंद्रक विहीन होता है। पूरे स्तनी वर्ग में केवल कैमल यानी ऊंट ऐसा एनिमल है जिसकी आरबीसी में केंद्रक पाया जाता है, इसके अलावा किसी भी मैमल्स में नहीं मिलता। चूंकि केंद्रक अनुपस्थित होता है इसलिए मानव की आरबीसी में डीएनए भी अनुपस्थित होता है। दूसरे कोशिका जैसे माइटोकॉन्ड्रिया, गोल्गी एपरेटस ये भी एब्सेंट होते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया के एब्सेंस के कारण आरबीसी को एनर्जी अपने दूसरे तरीके से लेनी पड़ती है जिसे हम ग्लाइकोलाइटिक प्रोसेस कहते हैं।
इस स्ट्रक्चर को देखिए, इसमें RBC को दो तरीके से दिखाया गया है। एक सिंपल तरीका जिसमें वो वाई कॉनकेव शेप दिखाई दे रही है, बीच में केंद्र में पतली और किनारे पर मोटी, और इसका टोटल व्यास है 7.2 माइक्रोन। जबकि डम्बेल शेप, यदि हम बीच में से पकड़ के इसको दबाएं तो ये डम्बेल शेप दिखाई देगी और इसके केंद्र में 1.1 माइक्रोन की थिकनेस दिखेगी और पेरीफेरी पर 2.2 की। Properties of red blood cells, red blood cells के गुण। Rouleaux formation. When blood is taken out of the blood vessel, the RBCs pile up one above another like the pile of coins. This property of the RBCs is called Rouleaux formation. यानी जब हम ब्लड को शरीर से निकालकर किसी ट्यूब में रखें तो उसमें ब्लड वेसल्स में RBC एक के ऊपर एक बैठने का गुण रखती हैं और एक कॉलम बना लेंगी, जैसे कि हम सिक्के के ऊपर सिक्के रखकर कॉलम बना सकते हैं। इस गुण को हम रोलेक्स फॉर्मेशन कहते हैं। स्पेसिफिक ग्रेविटी, विशिष्ट गुरुत्व। Specific gravity of RBC is 1.092 to 1.101। इसका जो विशिष्ट गुरुत्व होता है RBC का वो होता है एक दशमलव शून्य नौ दो से लेकर एक दशमलव एक शून्य एक के बीच में। Packed cell volume, packed cell volume और we can say PCV is the proportion of blood occupied by RBCs expressed in percentage. It is also called hematocrit value. It is 45% of the blood and the plasma volume is 55%. Packed cell volume में हम ये देखते हैं कि RBC ने कितना स्थान प्राप्त किया है। यदि हम टोटल ब्लड में इसको डिफरेंशिएट करें परसेंटेज वाइज तो 45% ब्लड वेसल्स के अंदर RBCs यानी ब्लड सेल्स को जाएगा और उसका जो लिक्विड पार्ट होगा 55% वो प्लाज्मा को जाएगा। Suspension stability. During circulation, the RBCs remain suspended uniformly in the blood. This property of the RBC is called the suspension stability. यानी इसकी जो निलंबन की स्थायित्वता है, अर्थात जब ब्लड फ्लो होता है ब्लड वेसल्स में, कई जगह माइन्यूट होती हैं, बहुत पतली पतली, कई जगह बहुत बड़ी बड़ी होती हैं, तो ऊपर से नीचे तक एक से क्रम में RBC फ्लो करती हैं। ऐसा नहीं होता कि बॉटम में ज़्यादा है तो सरफेस में कम या मिड जोन में कम। इसको हम कहते हैं suspension stability. Life span of red blood cells, यानी RBC का जो जीवन काल है वो कितने दिन का होता है। Average life span of RBC is about 120 days. After the lifetime, the senile means old RBCs are destroyed in reticuloendothelial system.
The destruction occurs mainly in the capillaries of red pulp of spleen because the diameter of splenic capillaries is very small. So the spleen is called graveyard of RBCs. जो इसके सामान्य औसत जीवन काल होता है वो 120 दिन का होता है। जब RBCs ओल्ड हो जाती हैं, सेनाइल हो जाती हैं, तो इन्हें आरईएस सिस्टम यानी रेटिकुलो एंडोथेलियल सिस्टम में डिस्ट्रॉय किया जाता है। खास करके स्प्लीन में इसको तोड़ा जाता है, इसलिए स्प्लीन को आरबीसी का कब्रिस्तान भी कहते हैं। फंक्शंस, कार्य। Major functions of RBC is the transport of respiratory gases. Following are the functions of RBCs. जो इसका मुख्य कार्य होता है वो होता है रेस्पिरेटरी गैसेस का ट्रांसपोर्ट करना, परिवहन करना। और निम्नलिखित कार्य आप देखिए। Number one, transport of oxygen from the lungs to the tissues. Hemoglobin in RBC combines with oxygen to form oxyhemoglobin. About 97% of oxygen is transported in blood in the form of oxyhemoglobin. सबसे पहला कार्य होता है आरबीसी के द्वारा लंग्स से प्राप्त ऑक्सीजन को कैरी करना, ट्रांसपोर्ट करना। इसके लिए आरबीसी के अंदर जो पिगमेंट होता है जिसे हम हीमोग्लोबिन कहते हैं, यह ऑक्सीजन के साथ एक केमिकल बॉन्ड बनाता है जिसे ऑक्सी हीमोग्लोबिन कहते हैं, और लगभग 97% ऑक्सीजन इसी के द्वारा पूरे शरीर में सप्लाई की जाती है। Second, transport of carbon dioxide from the tissues to the lungs. Hemoglobin combines with carbon dioxide and form carboxyhemoglobin. About 30% of carbon dioxide is transported in this form. जो दूसरा कार्य है आरबीसी का वो है कार्बन डाइऑक्साइड का ट्रांसपोर्ट करना, ऊतकों या कोशिकाओं से ग्रहण करके कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन के फॉर्म में लंग्स तक पहुंचाना। इसमें लगभग 30% कार्बन डाइऑक्साइड का ट्रांसपोर्टेशन होता है। तीसरा, buffering action in blood hemoglobin functions as a good buffer. By this action, it reg- regulates the hydrogen ion concentration and thereby plays a role in the maintenance of acid-base balance. Blood buffer action की भांति भी कार्य करता है। बफर सॉल्यूशन वह सॉल्यूशन है जिसमें कम या थोड़ी सी मात्रा में अम्ल या क्षार मिला दें तो उसका पीएच चेंज नहीं होता। इसी प्रकार हमारे शरीर में भी ब्लड का पीएच चेंज ना हो, इसके लिए बफर एक्शन होना जरूरी है और एसिड बेस बैलेंस बना रहे, इसके लिए ब्लड काम करता है, खास करके ब्लड के प्रोटीन्स।
In blood group determination, RBCs carry the blood group antigen like A antigen, B antigen and RH factor. This helps in determination blood group. इसका चौथा और अंतिम प्रमुख कार्य जो है, ब्लड ग्रुप की जानकारी हमें RBCs के द्वारा प्राप्त होती है, क्योंकि RBCs की सरफेस पर ही ब्लड ग्रुप से रिलेटेड एंटीजन्स कैरी किए जाते हैं, जैसे कि एंटीजन ए, बी और आरएच फैक्टर। ये हमें ब्लड ग्रुप पहचानने में मदद करते हैं। आज की क्लास में इतना ही। Thank you very much, thanks for watching. आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और यदि आपने अभी तक Subscribe नहीं किया है मेरे चैनल को तो प्लीज़ Subscribe कीजिए। फिर आपसे दोबारा अगले संडे फिर मिलते हैं एक नई क्लास के साथ, नए टॉपिक के साथ। तब तक मुस्कुराते रहिए। नमस्कार, जय हिंद।